क्वेश्चन नंबर सेकंड में हमसे क्या पूछा गया है? Radha got rupees seventeen thousand four eighty as her monthly salary and over time. तो monthly salary plus over time मिला के उसे कितने रुपए मिलते हैं? Seventeen thousand four eighty rupees. Her salary exceeds the over time by rupees ten thousand. उसकी salary यहाँ पे ओवर टाइम से दस हज़ार रुपये ज़्यादा है। What is her monthly salary? तो यहाँ पे हमें क्या बताना है? monthly salary के बारे में बताना है। हमें नहीं पता उसकी monthly salary कितनी है, तो हम यहाँ पे क्या कर लेंगे? लेट कर लेंगे, ठीक है। लेट हर monthly salary. तो यहाँ पे monthly salary उसकी कितनी होगी? यहाँ पे हमने उसको क्या मान लेंगे? एक्स मान लेंगे। monthly salary को हम यहाँ पे क्या मान लेंगे? एक्स मान लेंगे। हमें नहीं पता, एक्स मान लिया। और ओवर टाइम को हम यहाँ पे क्या मानेंगे? ओवर टाइम में हम यहाँ करेंगे salary माइनस टेन थाउजेंड, ठीक है। salary में से यहाँ पे क्या करेंगे? टेन थाउजेंड माइनस कर देंगे। अब अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन यहाँ पे monthly salary और ओवर टाइम मिला के उसकी salary कितनी बैठ रही है? Seventeen thousand four eighty. तो यहाँ पे monthly salary plus over time यहाँ पे क्या करेंगे? प्लस कर लेंगे। तो monthly salary उसकी एक्स थी और ओवर टाइम यहाँ पे क्या था? एक्स माइनस का टेन थाउजेंड था। और टोटल जो उसकी salary बन रही थी over time plus monthly salary मिला के वो कितनी बन रही थी? Seventeen thousand four eighty rupees बन रही थी। अब यहाँ पे एक्स प्लस एक्स हमारा क्या हो जाएगा? टू एक्स हो जाएगा। और टेन थाउजेंड हमारा इस साइड यहाँ पे क्या हो जाएगा? राइट साइड ट्रांसपोज तो पॉजिटिव में जाएगा। तो यहाँ पे सेवन थाउजेंड फोर एट्टी और यहाँ पे प्लस का क्या हो जाएगा हमारा? टेन थाउजेंड। अब यहाँ पे टू एक्स हमारा किसके बराबर हो गया? Twenty seven thousand four eighty के बराबर हो गया। अब यहाँ पे टू जो है यहाँ पे twenty seven thousand four eighty के नीचे ट्रांसपोज हो जाएगा क्रॉस मल्टीप्लाई के जरिए। अब यहाँ पे हमारा two seven four eight zero किससे डिवाइड हो जाएगा? टू से डिवाइड हो जाएगा। तो यहाँ पे आएगा टू वन जा टू, टू थ्री जा सिक्स, टू सेवन जा फोर्टीन, टू फोर जा एट और यहाँ पे जीरो का जीरो। तो जो इसकी monthly salary थी वो कितनी थी? Thirteen thousand seven hundred forty rupees. क्योंकि हमने एक्स को क्या माना था? उसकी salary माना था, जो कि यहाँ पे इसकी कितनी निकली है? Thirteen thousand seven hundred forty. और इसमें हम यहाँ पे क्या करेंगे? टेन थाउजेंड माइनस कर देंगे तो यहाँ पे इसका ओवर टाइम भी निकल जाएगा, क्योंकि यहाँ पे एक्स की वैल्यू पुट कर दोगे, टेन थाउजेंड माइनस कर दोगे। अगर हमारे क्वेश्चन में ओवर टाइम भी पूछता है तो यहाँ पे आप ओवर टाइम भी निकाल सकते हो, इसमें से टेन थाउजेंड माइनस करके या सब्ट्रैक्ट करके, ठीक है। अब हम बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।